Hlo friends, आप सभी का मेरे किचन में हार्दिक स्वागत है। आज आप सभी के लिए मैं लेकर आई हूँ सांभर मसाले की रेसिपी। केवल दो चम्मच सांभर बनाते समय इस मसाले को डालिए और साउथ इंडिया के जो रियल सांभर वाले टेस्ट है वो पाइए। एकदम बढ़िया और टेस्टी सांभर बनकर तैयार होती है, एकदम रियल उसका फ्लेवर आता है। तो जल्दी से सांभर मसाले को घर पर बनाइए और महीनों तक स्टोर करिए और जब भी सांभर बनाने का मन करे तो केवल दो चम्मच इसमें ऐड करके टेस्ट बढ़िया पाए। तो इसके लिए हम देख लेते हैं कि हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट इसमें लगने वाले हैं ताकि आपको भी कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है आधी कटोरी से थोड़ा ज़्यादा chana daal, आधी कटोरी urad daal, उसी की सेम क्वांटिटी मैंने chawal ले लिए है, आधी कटोरी धनिया की शीट्स ले ली है, आधी चम्मच यहाँ पे मैंने ले लिया maithi का दाना और एक कटोरी मैंने यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट्स लेनी है और एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे raai ले ली है और एक बड़ा चम्मच यहाँ पे jeera ले लिया है। और इसके साथ साथ मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ पंद्रह से बीस sukhi laal mirch और दो बड़े चम्मच सूखी curry leaves. इसके जगह पे आप फ्रेश curry leaves का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, करीबन पंद्रह से बीस। अब गैस पे मैंने कढ़ाई चला दी, चढ़ा दी थी और जो कि हल्की सी अब गर्म हो चुकी है। जब भी हम कोई मसाला बनाते हैं, चाहे बिरयानी मसाला, सब्जी मसाला या फिर हम पाव भाजी मसाला, कोई भी मसाला बनाते हैं तो जितने भी इंग्रेडिएंट होते हैं हमें सारे इंग्रेडिएंट को ड्राई रोस्ट करना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है ना, अगर आप इन सारे इंग्रेडिएंट को ड्राई रोस्ट नहीं करेंगे तो ये मसाले जल ज़्यादा दिनों तक टिक नहीं पाएंगे, जल्दी ख़राब हो जाएंगे, इनमें कीड़े पड़ जाएंगे या फिर इनका सारा टेस्ट उड़ जाएगा। तो कढ़ाई में मैंने डाल दिए हैं तीन इंग्रेडिएंट, chana daal, chawal और urad daal. इन तीनों ही इंग्रेडिएंट को हमें पाँच मिनट तक ड्राई रोस्ट करना है, जब तक कि इनका जो कलर है हल्का सा सुनहरा ना हो जाए और एक अच्छी सी फ्रेगनेंस आनी शुरू ना हो जाए। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखें कि रोस्टिंग के टाइम पे जो गैस का फ्लेम है वो एकदम मीडियम होना चाहिए। ये लीजिए, तीनों ही इंग्रेडिएंट अच्छे तरीके से रोस्ट हो चुके हैं, ड्राई रोस्ट हो चुके हैं और इनमें एक अच्छी सी खुशबू भी आनी शुरू हो गई है। तो अब इसे मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी और बाकी बचे हुए इंग्रेडिएंट को भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। सांभर मसाले में ये रोस्टेड chana daal, urad daal और chawal ऐड करने से क्या होता है ना कि सांभर एकदम थिक थिक बनकर तैयार होती है, उसमें एक थिकनेस आता है, एक गाढ़ापन आता है और ये सारी रोस्टेड चीज़ों का जो टेस्ट है ना वो बहुत बढ़िया आता है। इसलिए ये सारे इंग्रेडिएंट हमें ऐड करने चाहिए जिससे कि उसका टेस्ट दुगुना हो जाता है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ धनिया, धनिया की शीट्स, jeera और ये मैंने maithi दाना डाल दिया है। मतलब जितने भी हमारे अब इंग्रेडिएंट बच गए हैं वो सारे इंग्रेडिएंट अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी। raai भी डाल दिया है और अच्छे से इन सारे इंग्रेडिएंट को हमें हमें लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट करना है। ये लीजिए, ये सारी चीज़ें भी अच्छे तरीके से ड्राई रोस्ट हो चुकी हैं। इनमें से एक अच्छा सा फ्रेगनेंस भी आना शुरू हो गया है और इनका कलर भी हल्का सा सुनहरा हो गया है। तो इसे मैं सेम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी जिसमें हमने दाल और chana daal को ड्राई रोस्ट करके डाला था।
अब जितनी भी हमारी साबुत लाल मिर्च थी और curry leaves थी, वो सारी हम कढ़ाई में डाल देंगे और इन्हें भी अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अब सब चीज़ों को हम एक साथ ड्राई रोस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि दाल के रोस्ट होने का टाइम अलग होता है, मसालों के ड्राई रोस्ट होने का टाइम अलग होता है, मिर्च और curry leaves के ड्राई रोस्ट होने का टाइम अलग होता है, coconut के ड्राई रोस्ट होने का टाइम अलग होता है। मतलब अलग अलग टाइम में ये सारी चीज़ें रोस्ट होती हैं। तो इसलिए हमें इसे अलग अलग करके बैचेस में ही रोस्ट करना है, वरना क्या होगा ना, कोई चीज़ जल जाएगी और कोई चीज़ रोस्ट ही नहीं हो पाएगी। तो जैसे मैंने आपको बताया है, आप वैसे ही इस सांभर मसाले को बनाना। अब जो हमारी जो curry leaves थी और जो साबुत लाल मिर्च थी वो अच्छे से रोस्ट हो चुकी थी, तो मैंने सेम प्लेट में उसे ट्रांसफ़र कर लिया। अब यहाँ पे डेसिकेटेड coconut को भी मैंने करीबन एक से दो मिनट हल्का सा हिला के रोस्ट करके उसे भी सेम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया। अगर आपके पास डेसिकेटेड coconut ना हो तो आप जो सूखी हुई नारियल के टुकड़े होते हैं ना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक मिक्सर ग्राइंडर में ये सारे ही ingredients जो हमने रोस्ट किए थे वो डाल लेंगे और पल्स और हाई मोड के प्रोसेस के थ्रू इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। अब इस तरीके से हमने मसालों की सेल्फ लाइफ तो बढ़ा दी, लेकिन उन्हें कीड़ों से बचाने के लिए उसमें दो तीन ingredients और ऐड करने पड़ेंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ करीबन एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप इसकी जगह पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच नमक और करीबन एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। ये लीजिए, सारी ही चीज़ें को मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और कितना बढ़िया और कितना कलर इसका प्यारा आया है, कितने अच्छा ये हमारा मसाला बनकर तैयार हुआ है सांभर का। तो अब चिंता किस बात की है, सब्जियां भी घर में है, सांभर मसाला भी घर में है, तो सांभर तो बनाना बनता ही है। और साथ ही साथ महीनों तक स्टोर भी करना है, तो जब भी दिल करे तब बनाएं और खुशी मन से खाएं, क्योंकि ये साउथ इंडिया का एकदम रियल वाला taste देने वाला है और ऐसा taste कभी नहीं मिलेगा। अब आप भी घर पर सांभर मसाला बना के, सांभर बना के आप अपनी फैमिली को कह सकते हैं कि क्या मिला है ऐसा कहीं और taste. तो ये लीजिए, बढ़िया से बनकर तैयार है। घर पर ट्राई करके एक बार ज़रूर देखिएगा। वादा करती हूँ कि आपको बाहर से मसाला ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैंने बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर रखी है। पाव भाजी मसाला, सब्जी मसाला, बिरयानी मसाला, जो कि आप घर पे कुछ ingredients का इस्तेमाल करके बना सकते हैं, उनकी सेल्फ लाइफ बढ़ा सकते हैं, हफ्तों तक, मही हफ्तों को तो छोड़ो, महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और बाहर से मसाला कोई ख़रीदना भी नहीं पड़ेगा। बाहर के मसाले में इतनी मिलावटें होती है और taste भी उतना बढ़िया नहीं आता, तो घर पर ही बनाइए और taste एकदम दुगुना और बढ़िया पाइए। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आई हो, अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो do like share subscribe the channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।
और एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।